रिपब्लिक ऑफ इंडिया 1950 में आज के दिन एग्जिस्टेंस में आया था। इसकी कहानी मालूम नहीं है लोगों को। ये रिपब्लिक ऑफ इंडिया जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, ये एक हीरो प्रोडक्ट है। और जब हीरो प्रोडक्ट बनाना होता है ना, जिसकी कहानी सुन लो फटाफट से दो मिनट में मुझसे, मार्केट से इनपुट और इंस्पिरेशन लेना पड़ता है एक अच्छा हीरो प्रोडक्ट बनाने के लिए। और हमारा hero product constitution of India बना कैसे है, ये एक इंस्पायर्ड थिंकिंग दिखाई इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की ड्राफ्टिंग कमेटी ने। इंस्पिरेशन ली उन्होंने पूरी दुनिया से और सक्सेसफुल कंट्री से। हर कंट्री अलग प्रकार की थी जिससे लिया। फंडामेंटल ड्यूटी सोवियत यूनियन से लेके आए थे। जो डायरेक्टोरियल एलिमेंट्स है ये आयरिश कॉन्स्टिट्यूशन से आया था। ये अलग प्रकार के फ्रेंच कॉन्स्टिट्यूशन से रिपब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का सिस्टम लेके आया। एडमिनिस्ट्रेशन सिस्टम कैसा, जर्मन से लिया था इमरजेंसी कैरेज सिस्टम, और वी द पीपल अमेरिकन से प्रियम्बल हमारा कॉन्स्टिट्यूशन का वहीं से आया। ये सब अलग अलग प्रकार की कंट्री है, बिल्कुल डिफरेंट गवर्निंग सिस्टम्स और माइंडसेट है। वो सोशलिस्ट है सोवियत यूनियन जो कि आज रशिया है, कैपिटलिस्ट किंग है जो कि यूएस है, पैसा पैसा कैपिटलिस्ट किंग है। यूनिटरी सिस्टम पावर आयरलैंड से आता है और federal distribution of power Germany से आता है। ड्राफ्टिंग कमेटी एक एक आइडियल इनोवेटर की तरह काम किया था इन्होंने, एक स्पेशलिस्ट की तरह काम किया था इन्होंने। इन्होंने स्ट्रैटेजी और मेरिट को इंटीग्रेट किया और बाकी शॉर्टकमिंग डीमेरिट को बाहर किया। दो साल की मेहनत के बाद 1950 में आज के दिन हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बना, जिसमें लिखा लोगों के हितों का एक ऐसा विधान जिससे जुड़कर बन गया है हमारा भारत महान। ये लॉन्गेस्ट कॉन्स्टिट्यूशन है पूरी दुनिया का और दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी को चलाने वाला कॉन्स्टिट्यूशन है जो आज ही के दिन 1950 में बना। पर आपका वर्क यहाँ खत्म नहीं होता, आपका काम यहाँ से शुरू होता है। क्या कहते हैं कि don't be jealous of others good qualities. किसी में कोई अच्छी चीज है, हाँ, उसको एडमायर करिए और अडेप्ट कर लीजिए अपने अंदर। ये गौतम बुद्ध कहा करते थे। तो खुद को भी हीरो प्रोडक्ट बनाइए, जैसे हमारा हीरो कॉन्स्टिट्यूशन है। और आपको भी इंस्पिरेशन लेना होगा आपकी डेवलपमेंट और growth की जर्नी में। आप किससे इंस्पिरेशन लेना चाहते हैं वो आज की चर्चा का विषय है मेरा। सुभाष चंद्र बोस से आप पेट्रियोटिज्म और लीडरशिप सीख सकते हैं। महात्मा गांधी से आप नॉन वायलेंस सीख सकते हैं। फादर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन जिनकी आज तारीफ होनी चाहिए, डॉक्टर बी आर अंबेडकर, उनसे आप रेवोल्यूशन सीख सकते हैं, क्रांतिकारी थे बहुत वो। स्वामी विवेकानंद से आप मेंटल कंसंट्रेशन सीख सकते हैं, भयंकर कंसंट्रेशन। श्रील प्रभुपाद से आप स्पिरिचुअलिटी और डिवोशन सीख सकते हैं। भगत सिंह से आप करेज और सैक्रिफाइस सीख सकते हैं। अब्दुल कलाम से आप, इनसे तो आप हार्डवर्क, डिवोशन, सेल्फलेसनेस सीख सकते हैं। आप जानते हैं ना, जब वो राष्ट्रपति भवन से निकले तो उनके साथ क्या निकला? कुछ नहीं, कुछ पतलून थी उनकी खाली, हाँ, उनके कुछ सर्टिफिकेट्स थे। आज के इंडिया की विजन कॉन्स्टिट्यूशन ड्राफ्टिंग कमेटी ने बनाई थी। ऐसे ही आप अपने कल की विजन अपनी पर्सनालिटी को ड्राफ्ट करके बनाई है। तो आज 26 जनवरी आपकी पर्सनालिटी को ड्राफ्ट करने का वो एक विजन तैयार होना चाहिए। Republic Day, let us raise a toast to all the entrepreneurial spirit जो आज हमारे नसों में खून के हमारे देश के दौड़ रहा है। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए अपनी पर्सनालिटी का ड्राफ्ट, आज अपना कॉन्स्टिट्यूशन, पर्सनल पर्सनालिटी का कॉन्स्टिट्यूशन बनाने के लिए आप सबका हृदय की गहराई से प्रेमपूर्वक बहुत बहुत धन्यवाद।